Hello friends, welcome to my channel. Summer special series की फोर्थ रेसिपी है ठंडी और malaidar lassi. गर्मियों के मौसम में ठंडी और malaidar lassi मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। आज मैं घर पे कैसे आसान तरीके से लस्सी बनाते हैं वो आपको बताऊंगी। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज मैं दो अलग तरह की लस्सी बनाऊंगी, पहली malai lassi और दूसरी rose lassi. सबसे पहले हम दोनों लस्सी का बेसिक मिक्सर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक बाउल में आधा किलो अमूल दही। ये दही ज़्यादा गाढ़ा रहता है और ज़्यादा खट्टा भी नहीं रहता है, इसीलिए मैंने ये दही लिया है। आप घर का बना हुआ या मार्केट का कोई भी ब्रांड का दही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। अब हम इसमें आधा कप शुगर पाउडर ऐड करेंगे। फिर इसे घोटनी से इस तरह अच्छे से फेंटेंगे। घोटनी से फेंटने से लस्सी में जो दाने दाने रहते हैं इसका स्वाद बढ़िया लगता है। इसे थोड़ी देर ऐसे ही चलाते रहना है ताकि लस्सी के लिए हमारा टेक्सचर मार्केट में हलवाई की दुकान में जो लस्सी मिलती है वैसा ही बढ़िया बनके तैयार हो जाए। अगर आप ग्राइंडर में लस्सी बनाएंगे तो ऐसी दानेदार लस्सी नहीं बनेगी। तो बेहतर है कि आप इस तरह से लस्सी बनाएंगे तो लस्सी का स्वाद बढ़िया आएगा। ये देखिए, लस्सी बनाने के लिए हमारा मिक्सर तैयार है। ये ऐसा थिक होना चाहिए। अब हम एक ग्लास लेंगे, फिर इसमें दो आइस क्यूब डालेंगे, फिर इसमें थोड़ी लस्सी ऐड करेंगे। हमें आधे ग्लास तक ही लस्सी ऐड करना है, बाकी लस्सी हम बाद में ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच मलाई ऐड करेंगे। मैंने यहाँ घर की फ्रेश मलाई ली है। फिर इसमें बाकी लस्सी ऐड करेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच मलाई ऐड करेंगे ताकि स्वाद में बढ़िया लगे। ये देखिए, हमारी ठंडी ठंडी malaidar malai lassi कितनी मस्त बनके तैयार हुई है। हमारे घर में ये लस्सी सबकी फेवरेट है और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम बनाएंगे rose lassi. Rose lassi बनाने के लिए मैंने मैप्रो का रोज़ सिरप यूज़ किया है। आप कोई भी ब्रांड का रोज़ सिरप यूज़ कर सकते हैं। अब हम एक ग्लास लेंगे, फिर इसमें दो आइस क्यूब डालेंगे, फिर इसमें तीन चम्मच रोज़ सिरप डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ी लस्सी ऐड करेंगे। लस्सी हमें आधे ग्लास तक ही ऐड करनी है, बाकी लस्सी हम बाद में ऐड करेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच मलाई ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, rose lassi में मलाई ऐड करने से लस्सी स्वाद में बहुत ही बढ़िया लगती है। अब हम इसमें बाकी लस्सी ऐड करेंगे।
फिर सबको अच्छे से इस तरह से मिक्स करेंगे। ये देखिए, हमारी ठंडी ठंडी रोज़ लस्सी बनके तैयार है। ये लस्सी बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी। गर्मियों के मौसम में हमारी ठंडी ठंडी मलाईदार दोनों लस्सी सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे कभी भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। ये शरीर को काफ़ी ठंडक देती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में फटाफट बन जाती है। तो फ्रेंड्स, गर्मियों के मौसम में आप मेरी ये दोनों तरह की malaidar lassi घर पे ज़रूर ट्राई करें और मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए।
और दोस्तों, मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और यूनिक रेसिपी के साथ। Stay safe and be happy.